ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। हमें बाबा साक्षात्कार मूर्त बनाने के लिए रोज अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं। जब हम साक्षात्कार मूर्त बन जाएँगे तो सेवा इतनी तेजी से आगे बढ़ेगी जिसकी हमें कल्पना भी नहीं थी। कहीं किसी देवी का साक्षात्कार होगा, कहीं किसी देवी का, किसी देवता का, गणेश का, हनुमान का, विष्णु का, और चारों ओर जय जयकार हो जाएगी। लोग ज्ञान लेने के लिए, राजयोग सीखने के लिए बहुत तेजी से भागेंगे। लाखों लोग रोज जुड़ने लगेंगे बाबा से। इसलिए हमें साक्षात्कार मूर्त बनना आवश्यक है। वैसे भी हम जानते हैं, जिस भी स्थान पर निमित्त आत्मा की और उस निमित्त स्थान के वाइब्रेशंस बहुत अच्छे होते हैं, वहाँ की सेवाएँ बहुत वृद्धि को पाती हैं। तो हमें साक्षात्कार मूर्त बनना है। इसका अर्थ है हम अपनी स्थिति को ऐसा बना लें कि हमसे दूसरों को साक्षात्कार होने लगे, भिन्न भिन्न तरह के साक्षात्कार होंगे। एक हमारे स्वरूप को इस तरह देखेंगे आत्माएँ के मस्तक में आत्मा बहुत तेजस्वी रूप में चमक रही है। कुछ दूसरे लोग हमें फरिश्ते स्वरूप में देखेंगे, कुछ तीसरे लोग इस देव देवियों के रूप में देखेंगे, किसी को हमारी जगह बाबा दिखाई देंगे। तो ये सब खेल बहुत चलने वाला है। अब आप समझ सकते हैं इतनी बड़ी चीज, भले ये सब खेल दिखाने की चाबी बाबा के हाथ में है, शिव बाबा के हाथ में है, किसी मनुष्य के हाथ में नहीं है किसी को साक्षात्कार करा देना। लेकिन जो साक्षात साक्षात्कार मूर्त बन जाएँगे वो तो दिखाई देंगे ही। अब कोई व्यक्ति सजा धजा आपके सामने घूम रहा हो, वो आपको दिखाई देगा। किसी की पर्सनालिटी बहुत आकर्षक हो, वो सबको दिखाई देती है। कोई बड़ा गुणवान हो, वो भी सबको दिखाई देता है। तो हम जिस स्वरूप में पहुँच जाएँगे, जिस स्वरूप में स्थित हो जाएँगे, हमारा वही स्वरूप दूसरों को दिखाई देगा। तो हमें विशेष रूप से अपनी प्योरिटी को बहुत बढ़ाते चलना है। ये प्योर संस्कार हमें साक्षात्कार मूर्त बनाएँगे, क्योंकि देवताओं में या इस देव देवियों में प्योरिटी संपूर्ण है।
प्योरिटी केवल ब्रह्मचर्य नहीं, आप सब जानते हैं, संपूर्ण रूप से हर तरह के व्यर्थ से मुक्त बन जाएँ। और दूसरी चीज, बहुत योग युक्त आत्मा, फॉलो फादर करने वाली आत्माएँ साक्षात्कार मूर्त बनेगी। जैसे शुरू में ब्रह्मा बाबा की जगह श्री कृष्ण दिखता था बहुतों को, क्योंकि बाबा इस नशे में, इस स्वमान में बहुत रहते थे कि मैं ही श्री कृष्ण था, ये शरीर छोड़कर पुनः मैं वही बन जाऊंगा। और वैसा ही बनने का उन्होंने फिर श्रेष्ठ पुरुषार्थ किया, तो उस नशे के कारण उनके स्वरूप में श्री कृष्ण दिखाई देता था। वैसे भी आप देखें, यहाँ कोई व्यक्ति किसी के प्यार में मगन हो बैठा हो तो देखने वाले भी देखते हैं कि ये यहाँ नहीं है, किसी को याद कर रहे हैं। तो हम सभी बाबा की याद में इसी तरह मग्न हों, अपनी सभी कमियों को निकालते चलें, अपने को महान बनाते चलें, अपने पुरुषार्थ पर बहुत ध्यान दें। इसमें लंबे काल के अभ्यास की तो आवश्यकता होती है, लेकिन इस समय सभी को ज्ञान, योग की विधियां और सब कुछ एसेंस रूप में प्राप्त हो रहा है। वो अनुभव के द्वारा जो सार निकले हैं उस रूप में प्राप्त हो रहा है। इसलिए अब तीव्र गति से आगे बढ़ना सहज हो जाता है। जो भी समय आपके पास है उसमें धुन लगा दें, बस एक से ही सब कुछ लेना है। इसके लिए सांसारिक इच्छाओं का भी त्याग करना पड़ता है, मोह ममता से भी स्वयं को मुक्त करना पड़ता है, तब हम साक्षात्कार मूर्त बन जाएंगे। तो चलें जरा गहन तपस्या करें, अपनी धारणाओं को श्रेष्ठ करें, अपने को संतुष्ट आत्मा, शक्तिशाली आत्मा, बहुत पवित्र आत्मा बनाएं, तो हम दूसरों के लिए साक्षात्कार मूर्त बन जाएंगे और इस धरा पर बाबा की प्रत्यक्षता के जय जयकार के नगारे गूंजने लगेंगे। तो आप सबको बहुत बहुत thanks. Om Shanti.